अब जब ये दुईठो कम पड़ रहा है तो ये माइटोकॉन्ड्रिया सोच रहा है लाए तो लाए कहाँ साले का। यहाँ पे साला एटीपी बना दिए, ऊर्जावा तो निकल गया, लेकिन रखिया कहाँ बची। पायरुविक अम्ल जलने के बाद में ऑक्सीजन की उपस्थिति में छत्तीस ओ छत्तीस एटीपी मिलता है और निकल और हमको मिलता है ये राख CO two, carbon dioxide. Hello guys, मैं हूँ एजे, आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल AJ Classes. आज का टॉपिक जो है वो क्या है, साफ साफ लिखा है, देख लीजिए क्या है। क्या है माइटोकॉन्ड्रिया में श्वसन, क्या है माइटोकॉन्ड्रिया में श्वसन। तो आप लोगों ने क्या पढ़ा था, कोशिका पढ़ा था। कोशिका में हमने क्या क्या चीज़ें पढ़ाई थी पता है? तो फटाफट बोलिए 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 बोलिए, कमेंट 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 खटाखट। देखिए कोशिका में हमने पढ़ा था, ये कोशिका हो गई। कोशिका में हमने पढ़ा था माइटोकॉन्ड्रिया, ओके, साइटोसोम, लाइपेज, और क्या पढ़ा पढ़ा था, राइबोसोम, न्यूक्लियस, ये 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 सब चीज़ें रहती थी ना। तो लेकिन हमने ये चीज़ें, यही माइटोकॉन्ड्रिया, इसी के बारे में आज इस बात करेंगे, क्योंकि हमारा बॉडी जो है प्रत्येक कोशिकाओं से मिलके टिश्यूज बनाया है, ऊतक बनाया है, ऊतक से तब हमारा बॉडी बना है। तो हमारे बॉडी में प्रत्येक जगह पे क्या है, कोशिका है, चाहे आप जिस जगह का लीजिए आप, ओके। तो इसी के बारे में बात करते हैं, जो कोशिका होती है ये क्या होती है, बात करते हैं श्वसन के बारे में, ओके। तो माइटोकॉन्ड्रिया में, अभी तो माइटोकॉन्ड्रिया आप समझ गए ना, ये बात करते हैं श्वसन के बारे में। देखिए गाइज, हम तो श्वसन करते हैं, श्वसन करते हैं तो हमें हम बाह्य श्वसन करते हैं। कौन श्वसन? हमारे अंदर दो प्रकार के श्वसन होता है, एक अंतः श्वसन, एक बाह्य श्वसन। तो बाह्य श्वसन में हमने क्या, हम कहाँ तक करते हैं, गैस को खींचते हैं, फेफड़े तक ले जाते हैं, वहाँ से ऑक्सीजन मिला के और खून में ठोंक देते हैं। जैसे ही खून में आ, ऑक्सीजन मिल जाता है, यहाँ से बाह्य श्वसन का काम खत्म। अब यहाँ से स्टार्ट होता है अंतः श्वसन, यानी कि बाह्य श्वसन यानी कि बाहर होने वाली क्रिया को बाह्य श्वसन बोलते हैं। उसके बाद बॉडी के अंदर होने वाली क्रिया को बाह्य आंतरिक श्वसन बोलते हैं। तो अब चालू होता है अंतः श्वसन। अंतः श्वसन में ऑक्सीजन कहाँ पे जाता है, इसी माइटोकॉन्ड्रिया के पास। किसके पास? माइटोकॉन्ड्रिया के पास। तो माइटोकॉन्ड्रिया जो होता है यही करता है अपघटन, किसका? ग्लूकोज का। ओके गाइज, जैसे कि मोटरसाइकिल में पेट्रोल डालते हैं, पेट्रोल को जला देते हैं, किससे जलाते हैं? मोटरसाइकिल से। तो मोटरसाइकिल क्या हो गया आपका, क्या हो गया मोटरसाइकिल? माइटोकॉन्ड्रिया हो गया। पेट्रोल क्या हो गया? ईंधन हो गया, ईंधन हो गया। जैसे कि हम खाना खाते हैं तो हमारे लिए ईंधन हो गया, और पेट्रोल के लिए ईंधन हो गया, खाना के लिए हमारे हमारे लिए भोजन हो गया। ओके गाइज, तो यहाँ पे बाइक से समझिए, बाइक जो हो गई हमारी बॉडी हो गई, ओके, माइटोकॉन्ड्रिया हो गई। बॉडी क्या, बाइक है, जो बाइक है, बाइक या गाड़ी, ये माइटोकॉन्ड्रिया हो गया। जो इसमें क्या पड़ता है, पेट्रोल, जो इसमें पेट्रोल पड़ता है, ये क्या भोजन होता है, फूड, ग्लूकोज क्या होता है, ग्लू भोजन होता है, ओके। तो बाइक में पेट्रोल डालते हैं तो इसे इसमें माइटोकॉन्ड्रिया में क्या डालेंगे, भोजन। क्या डालेंगे, भोजन।
अब बाइक क्या करती है, इस पेट्रोल को जलाती है। जलाती किसकी उपस्थिति में? ऑक्सीजन के। किसके? ऑक्सीजन के। तो हमारा जो बॉडी का माइटोकॉन्ड्रिया है वो किसकी उपस्थिति में जलाएगा? ऑक्सीजन के। तो देखिए मैं सिमिलरिटी क्या चीज़ें हैं, सिमिलरिटी इसमें क्या क्या चीज़ें हैं। तो सिमिलरिटी यहाँ पे बस यही चीज़ है, माइटोकॉन्ड्रिया के जगह पे बाइक रख दिया गया है और पेट्रोल के जगह पे भोजन रख दिया गया है। इसमें भी ऑक्सीजन चाहिए जलने के लिए पेट्रोल को, इसमें भी ऑक्सीजन चाहिए जलने के लिए। तो यहाँ पे श्वसन, यहीं पे मेन मुद्दा आता है श्वसन का, यानी कि ये माइटोकॉन्ड्रिया किसकी ऑक्सीजन से श्वसन करता है, जलाता है और हमको ऊर्जा देता है। क्यों, किस चीज़ को जलाता है? भोजन को। तो डायरेक्ट भोजन को हम नहीं जलाते हैं, डायरेक्ट भोजन को नहीं जलाते। डायरेक्ट भोजन में से जो न्यूट्रिशन मिलता है, खनिज लवण मिलता है, उसको हम जलाते हैं। क्या करते हैं? उसको जलाते हैं। तो यहाँ पे डायरेक्ट, यहाँ पे पेट्रोल जो होता है, जो पेट्रोल निकाला जाता है वो भी डायरेक्ट, देखिए गाइस, डायरेक्ट पेट्रोल नहीं बन के आता है। जहाँ से खनन होता है तेलों का, खाने होती हैं जहाँ से समुद्रों में से निकाला जाता है, वहाँ से इस कचरा जैसे निकलता है। नाले का कचरा जानते हो आप? नाले का मड, मड मतलब कचरा होती है जो तल, तलहटी में बैठी रहती है, वैसे ही सेम पेट्रोल रहता है। पेट्रोल, डीजल, मिट्टी तेल और ये सब चीज़ें उसी में से निकलती हैं। मोबिल ऑयल, क्रूड ऑयल, ये सब चीज़ें उसी में से निकलती हैं। एक ही में से कई कैटेगरी में भर्जन करके निकाला जाता है। तो यहाँ पर जो हम लोग न्यूट्रिशन लेते हैं, ये भी तो भोजन के, भोजन एक प्रकार का भोजन है, भोजन से हम न्यूट्रिशन को निकाल रहे हैं। तो जैसे वहाँ से खदानों में से जो क्रूड ऑयल है, पेट्रोल का कच्चा माल है, उसमें से हम पेट्रोल निकालते हैं, वैसे ही भोजन में से हम न्यूट्रिशन को निकाल दे रहे हैं। किसके? इस बॉडी के थ्रू। अब बाकी न्यूट्रिशन को जलाने का काम कौन करता है? माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया काम करता है, उस वहाँ से ऊर्जा हमको देता है। तो उसी के बारे में आज इस चर्चा करेंगे। देखिए गाइज, अब ये तो समझ गए ना माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में। तो इसमें क्या होता है? ऑक्सी शोषण होता है। देखिए गाइज, ऑक्सी मतलब होता है ऑक्सीजन की उपस्थिति में। क्या होता है? ऑक्सीजन की उपस्थिति में। ऑक्सीजन की उपस्थिति में क्या होता है? ऑक्सी शोषण। अगर यहाँ पे ऑक्सीजन बैन कर दिया जाए तो ये अनाक्सी शोषण हो जाएगा, अनाक्सी शोषण हो जाएगा। ऑक्सी शोषण कौन करते हैं? हम जैसे लोग। अनाक्सी शोषण कौन करता है? वायरस, जैसे कि कोरोना। अरे कोरोना तो पता होगा ना, लॉकडाउन में बम्पर बवाल मचाया था ये। तो ये कोरोना क्या करता है? अनाक्सी शोषण करता है। इसको ऑक्सीजन की जरूरत ही नहीं साले को, ये कार्बन डाइऑक्साइड से कर लेता है, नहीं तो नहीं करता है। तो यहाँ पे कौन सा ये शोषण करता है? ये ऑक्सीजन शोषण, ऑक्सी शोषण करता है। कौन सा? ऑक्सी शोषण। ओके, इसके बाद में माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। ये कहाँ पे होता है? इस ये प्रक्रिया, जो ये प्रक्रिया होती है कहाँ पे होती है? माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर में। किसमें? माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर में। ओके, ये शोषण माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर में होती है। अब बात करते हैं ये जो ये शोषण होता है, इस चक्र को बोलते क्या है। यानी कि जो हमारा ब्लड से ऑक्सीजन साथ गया, माइटोकॉन्ड्रिया को ऑक्सीजन दिया, वहाँ पे जो है हमारा न्यूट्रिशन जला और ऊर्जा मिला, तो इस पूरे चक्र को, पूरे साइकिल को बोला क्या जाता है।
पूरे चक्र को बोला जाता है क्रेब्स साइकिल। कौन सा? Krebs cycle. Krebs cycle, देखिए इस चक्र को क्रेब्स चक्र कहते हैं। कौन सा चक्र? क्रेब्स चक्र। ओके गाइस, इसके बाद में बात करते हैं इस क्रेब्स नामक शब्द को किसने खोजा था, वह कौन सा वैज्ञानिक था जो क्रेब्स नामक या क्रेब्स साइकिल की खोज की थी या क्रेब्स चक्र की खोज की थी। तो गाइज आप जानते ही हैं, अगर कोई चीज़ खोजा जाता है तो जो वैज्ञानिक खोजता है वो हमेशा अपने नाम पे ही रखता है। बहुत कम ही वैज्ञानिक होते हैं जो दूसरों के नाम पे रखते हैं, बहुत कम ही वैज्ञानिक होते हैं ऐसे। क्यों ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इससे पता चले कि हाँ ये वैज्ञानिक खोजे थे और वो अपने नाम का बढ़ावा देने के लिए अपने नाम पे वो प्रोडक्ट रख देता है। अगर उसी प्रोडक्ट का नामकरण करना हो तो वो थोड़ा अजीब सा हो जाता है और नामकरण भी नहीं हो पाता है, क्योंकि आप जानते हैं प्रोडक्ट तो बहुत सारे हैं तो उसका नामकरण कहाँ कहाँ से क्या करोगे। जैसे कि मान लीजिए कोई कंपनी खोला, शिवा कंपनी, ये कंपनी, फलाना कंपनी, धमाका कंपनी, रमेश कंपनी, समेत सुरेश कंपनी, तो ये सब नाम वो क्यों लगाता है अपने अपने नाम से क्यों? ताकि उससे वो नाम से वो जाना जाए। तो वैसे ही अपनी अलग पहचान बनाने के लिए। तो इसने क्रेब्स ने ही किया था। किसने किया था? क्रेब्स ने। तो यहाँ पे नाम जो है क्रेब्स साइकिल की खोज किसने की थी? क्रेब्स ने की थी। ओके, वैज्ञानिक क्रेब्स थे। अब बात करते हैं ये साइकिल काम कैसे करती है, what is the work in the cycle. Okay, तो ये देखिए गाइस, यहाँ पे हम ग्लाइकोसिस है। अब ये आप सोचेंगे ग्लाइकोसिस क्या होता है। ये गाइस ग्लाइकोसिस ये जीव द्रव्य में होता है। किस में होता है? जीव द्रव्य में। माइटोकॉन्ड्रिया में क्या, ओ सॉरी गाइस, कोशिका में क्या होता है? सेल में, सेल में क्या होता है? माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, न्यूक्लियस हो गया, सेंट्रोसोम हो गया, और जो है और क्या राइबोसोम हो गया, प्लेटलेट हो गया। ये सब चीज़ों को आपस में टकराने के लिए, टकराने से बचाने के लिए क्या इसमें भरा जाता था? एक प्रकार का जल, लिक्विड, लिक्विड भरा जाता जिसको बोलते थे जीव द्रव्य, जीव द्रव्य। तो इसको जीव द्रव्य बोलते थे। तो यहाँ यहीं पे बनता था क्या? ग्लाइकोसिस, यानी कि जो न्यूट्रिशन जाता था सबसे पहले इसी जीव जीव द्रव्य से ग्लाइकोसिस बन जाता था। हाँ, ये जो सॉरी गाइस, जो ये जीव द्रव्य है ये ग्लाइकोसिस करके वहाँ से ओटीपी, दो ओटीपी का लाभ करता, दो एटीपी का लाभ करता था। लाभ यानी कि दो एटीपी इस तरह बना देता था, एटीपी। तो जो ये दो एटीपी बन रही थी, ये जो दो एटीपी बन रही थी, ये हमारे लिए लाभ थी। ये कौन बनाता था? जीव द्रव्य बना। ओके, अब इसके बाद में इस ये किस में होता है? कोशिका द्रव्य में, ये तो आप जान गए। इसके बाद में फिर ये पायरुविक अम्ल में चेंज कर देता था। किसको? न्यूट्रिशन को। देखिए गाइस, यहीं पे फंडा देखिए, यहां से जो न्यूट्रिशन गया खनिज पदार्थ गए, पोषक तत्व गए, न्यूट्रिशन गए यहाँ पे जीव द्रव्य में। यहाँ पे क्या किया गया, इसका ग्लोसिस किया गया। ग्लाइकोसिस करने के बाद इस न्यूट्रिशन को किसमें चेंज किया गया, पायरुविक अम्ल में। पायरुविक अम्ल में जब चेंज किया गया तो दो एटीपी लाभ हुआ, यानी कि दो एटीपी हमको मिल गई। ओके, अब ये हो गया। इसके बाद में फिर ये कहाँ पे जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया में। यहाँ पे ये कोशिका होगी, ये माइटोकॉन्ड्रिया होगी, बाकी सबको हटा दिया, इसमें हो गया जीव द्रव्य। तो जीव द्रव्य गया तो इसमें क्या क्या गया, पोषक तत्व, पोषक तत्व, पोषक तत्व इसमें गया, क्या क्या बना, पायरुविक अम्ल बना। किस क्रिया के दौरान, ग्लाइकोसिस के दौरान। और यहां से क्या निकला, टू एटीपी, टू एटीपी निकला। क्या निकला, टू एटीपी, वो भी प्लस, यानी कि निकला इस तरह। अब इसको, अब देखिए गाइस, अब यहां से इस पायरुविक अम्ल को सीधा ठोंक दिया जाता है माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर में। किसमें, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर में। तो ये हो गया माइटोकॉन्ड्रिया का फिगर। अब इसको क्या, किसको ठोंक दिया जाता है, पायरुविक अम्ल को। और यहाँ पे पायरुविक अम्ल कितना बनता है, ये दो अम्ल बनता है। कितना, दो अम्ल। जो ये पायरुविक एसिड बनता है, ये दो एसिड बनता है, किसके दौरान, ग्लाइकोसिस क्रिया के दौरान। और दो, दो एटीपी का लाभ होता है। अगर एक अम्ल बनेगा, एक अणु बनेगा तो एक एटीपी का लाभ होगा। यहाँ पे दो अणु बन रहे हैं तो दो, तो दो पायरुविक अम्ल को ठोंक दिया जाता है किसमें, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर। अब ये यहाँ पे क्या करता है, ऑक्सीजन से, किससे, ये पायरुविक अम्ल ऑक्सीजन से क्रिया करता है, O2 से। ओके, तब ये तोड़ने के बाद में क्या बनता है, इसका अपघटन होता है किसका, पायरुविक अम्ल का। तो एक से अपघटन होता है तो 18 एटीपी निकलता है। कितना, 18 एटीपी निकलता है। तो यहाँ पे 18 एटीपी, तो यहाँ पे दो पायरुविक अम्ल है तो 18 दूना 36 एटीपी। हाँ तो गाइस हमने क्या बताया था, यहाँ पे 36 एटीपी, यानी कि यहाँ पे एक, एक अणु से क्या निकलता है, 18 एटीपी, और दूसरे अणु से 36 एटीपी। तो यहाँ पे हमको कितने एटीपी प्राप्त हुए, 36 एटीपी। लेकिन ग्लूकोज को बनाने के लिए कितने एटीपी की जरूरत होती है, 39 एटीपी, नहीं सॉरी गाइस 39, 38, 38 एटीपी की जरूरत होती है। कितने की, 38 एटीपी की, तभी तो हमको मिलेगी ऊर्जा। क्या मिलेगी, ऊर्जा। तो यहाँ पे 38 एटीपी की जरूरत है। लेकिन अब ये सोच रहे होगे यार पायरुविक अम्ल को जलाया, फूंका, 12, हमको मिला कितना, 36 एटीपी। अब दुईठो कम पड़ रहा है भैया, लाएंगे तो लाएंगे कहाँ से। अब ये क्या करता है, माइटोकॉन्ड्रिया कहता है यार ऊर्जा चाहिए बॉडी को, करना हमको है, बनाना हमको है, लेकिन साला दुईठो कम पड़ रहा है।
दुई ठो कम पड़ रहा है। अब जब ये दुई ठो कम पड़ रहा है तो ये माइटोकॉन्ड्रिया सोच रहा है लाए तो लाए कहाँ साले का, अगर हम दूसरे पायरुविक अम्ल को जलाते हैं और बनाते हैं फिर छत्तीस बनेगा, दुई ठो वहाँ दे देंगे तो एक ओटी एक ग्लू एक ग्लूकोज बन जाएगा, ऊर्जा मिल जाएगी, लेकिन यहाँ तो चौंतीस बचेगा। अब ये माइटोकॉन्ड्रिया के दिमाग में चल रहा था, तभी इसको याद आया यार जीव द्रव्यवत बनाए रहा, दुई ठो एक्स्ट्रा निकाले रहा, वहीं से ले ली उधार। का बाबा एक याद आवा माइटोकॉन्ड्रिया का कि जवन जीव द्रव्यवा बनाए रहा ग्लाइकोलाइसिस के तर क्रिया के दौरान पायरुविक अम्लवा दुई अम्ल बनाए रहा तो दुई ठी एटीपी निकला रहा। तब एक दिमाग में खुली के भैया ये फट दे इनका दोनों उठाइस खटाक दे लाए के छत्तीस का प्लस दो ही कह दे, तुरंत अड़तीस बना खट दे ओटीपी ए मतलब अड़तीस एटीपी मिली, ऊर्जा हमका तो मिल गए। तो ऊर्जा जवन वहाँ मिला भाई, ऐसे पढ़ावा पड़ेगा यार, जवन वहाँ ऊर्जवा मिला भैया देखे रहा, ये ऊर्जवा मिला ये ग्लूकोज बनेगा अड़तीस एटीपी से, तो ये ऊर्जवा हमका मिल गए। ऊर्जवा मिल गए तो हम चाहे काम करी, चाहे बैठ के पिक्चर देखी, चाहे जवन बा मोबाइलिए चलाई भैया, चाहे तोरे से उनका पढ़ाई। देख लिया भैया इतना मेहनत करे के पड़त है एक ठी वीडियो बनावे के नहीं, वो कितनी ऊर्जा मिले, कै किलो कैलोरी मिले। चला छोड़ा, कमेंट करके बताया तोरे सोन पढ़े तो बहुत आ, कै किलो कैलोरी ऊर्जा मिले कमेंट करके बताना आप। रही ये सब ऊर्जाएं कहाँ से आएंगी, यही इतनी बड़ी प्रक्रिया होती है ऊर्जा लेने के लिए, तो इसलिए एनर्जी not waste. Okay, तो हाँ गाइस ये तो हो गया पूरा माइटोकॉन्ड्रिया श्वसन पूरा हो गया। लेकिन अब आप लोग सोच रहे होंगे यार जब यहाँ पे हमने पायरुविक अम्ल को जला दिया, किसकी उपस्थिति में, ऑक्सीजन की उपस्थिति में, तो वहाँ से कुछ ना कुछ तो निकलेगा। डायरेक्ट यहाँ पे छत्तीस एटीपी तो नहीं निकलेगा, इसके साथ कुछ ना कुछ निकलेगा। जैसे कि हम किसी कागज़ को जलाते हैं तो वहाँ से धुआं निकलता है, राख बचती है, और क्या बचता है, और उसके साथ में जो ज्वाला निकलती है उष्मा वो निकलती है। तो हमको यहाँ पे साला एटीपी बना दिए, ऊर्जावा तो निकल गया, लेकिन रखिया कहाँ बची, रखिया कहाँ गई वो? तो देख बबुआ, रखिया निकलता है CO2, कार्बन डाइऑक्साइड गैस, यही होता है रखिया। वो वाली रखिया नहीं यार, ये रखिया होती है किसकी, पायरुविक अम्ल जलने के बाद में ऑक्सीजन की उपस्थिति में छत्तीस ओ छत्तीस एटीपी मिलता है और निकल और हमको मिलता है ये राख CO2, कार्बन डाइऑक्साइड। यही होता है जो हम सांस लेने के सांस छोड़ने के दौरान निकालते हैं। आप समझ में आया CO2 कहाँ से निकलता है? इतना लंबा प्रोसेस होता है CO2 निकलने का, समझ में आ रहा है ना?
इतना लंबा प्रोसेस होता है CO2 गैस निकलने का। तो ये हो गई छोटी सी जानकारी। तो आपको ये तो भली भांति समझ में आ गया होगा, हम सांस लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। तो जो कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं वो कहाँ से निकलती है? हमारे बॉडी से निकलती है। किस जगह से निकलती है? माइटोकॉन्ड्रिया से निकलती है। तो ये हो गई छोटी सी जानकारी माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में। तो मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर दिया भाई वाह, चैनल सब्सक्राइब कर दिया, नए नए टपका हुआ था और, और दोस्तों में शेयर कर दिया। वीडियो अच्छा लगा धाँ धाँ शेयर करा फटाफट यार। तो मिली था नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट टॉपिक साथ, तब तक के लिए जय हिंद।